और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना मिक्स फ्रूट के द्वारा तैयार जैम, जो बहुत ही ज़्यादा TASTY बन के तैयार होगा और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। इसके अंदर किसी भी प्रिजर्वेटिव कलर का उपयोग नहीं हुआ है, पूरी तरह से हेल्दी बन के तैयार होगा। बच्चों से लेके बड़ों तक पसंद आने वाली रेसिपी है। एक बार आपने इस तरह से mix fruit jam की रेसिपी घर पे बना के तैयार कर ली तो बार बार बच्चे घर के बने हुए जैम को ही खाना पसंद करेंगे। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलकर बनाना शुरू करते हैं। mix fruit jam बनाने के लिए सबसे पहले आपको बता दें, जो भी फ्रूट्स आपको पसंद हो या आपके परिवार में पसंद हो, आप उन्हीं फ्रूट्स को ले सकते हैं। सिर्फ पानी वाले फ्रूट्स ना हो, जैसे खरबूजा हो गया, तरबूजा हो गया, इनको नहीं लेना है। जो भी फ्रूट्स आप पसंद करते हो अपने टेस्ट के हिसाब से इसके अंदर ले लीजिए। इसके लिए सारे फ्रूट्स को पहले हमने अच्छी तरह पानी से धुल के साफ़ कर लिया था। साफ़ करने के बाद इनको पोंछ लिया है, इसके ऊपर कोई भी पानी ना हो। अब अपने फ्रूट्स को छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लेना है। 250 ग्राम अमरूद है, 250 ग्राम संतरा, 250 ग्राम सेब लिया, दो पीस हमने अनार लिया है। 200 ग्राम हमने रसभरी लिया था, जिसके बारीक छिलके को निकाल के रसभरी को पहले ही धुल के हमने साफ़ कर लिया, उसके बाद इसको पोंछ लिया था। साथ ही साथ इसके लिए हमने 100 ग्राम अंगूर लिया है। फ्रूट्स की क्वांटिटी को आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अमरूद को हमने छोटे टुकड़े में काट के तैयार कर लिया, अनार को छील के पूरे उसके दाने को निकाल लिया। साथ ही साथ संतरे को हमने छील लिया था और फिर उसके अंदर के सारे बीज को निकाल दिया। एक एक करके सारे फ्रूट्स को पीस के तैयार कर लेना है, लेकिन उससे पहले आप एक मिक्सी का जार ले लीजिए। जार के अंदर सबसे पहले हमने संतरे को डाल देना है और ढक्कन लगा के एक से दो सेकंड चलाने पर इसका सारा रस अलग हो जाएगा। और इस तरह आप कोई भी बर्तन सेट कर लीजिए जिसके अंदर आपको जैम बना के तैयार करना है। हमने एक भारी तले की कढ़ाई ले ली और उसके ऊपर एक छन्नी को रख देते हैं। फ्रूट्स को अपने बहुत ज़्यादा पीस के नहीं तैयार करना, उसका बीज पल्प के साथ चला जाए इस तरह से नहीं, थोड़ा सा आप पीसेंगे तो तुरंत उसके रस अलग हो जाएंगे। और इस तरह हमने हरे वाले अंगूर के साथ अमरूद को पीस दिया, थोड़े से रसभरी के साथ अमरूद को पीस के तैयार कर लेते हैं। अमरूद भी अच्छी तरह पीस जाता है और उसके बीज भी नहीं पीसते और रसभरी भी अच्छी तरह से तैयार हो जाती है। जब आप फ्रूट्स को कुछ सेकंड पीस के तैयार करेंगे तो इसकी बीज जो है पल्प के साथ नहीं पीसते हैं। और इसी प्रोसेस के द्वारा सारे फ्रूट्स को हमने पीस के तैयार कर लिया है। सिर्फ सेब है जो हम बाद में घिस के तैयार करेंगे। अब हमने सबसे पहले इसको छान के तैयार कर लेना है। एक कलछी की सहायता से इसको छान लेते हैं क्योंकि बिना पानी डाले इसको हमने पीस के तैयार किया है। इसको छनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इस तरह देखिए सारी को हमने छान के तैयार कर लिया है। इसके बीज और छिकले अलग हो गए हैं और पूरा पल्प इसका कढ़ाई के अंदर आ गया है। जितने फ्रूट्स हमने पीस के तैयार किए हैं उसके द्वारा इतने सारे छिकला और बीज निकला हुआ है, इसको निकाल के फेंक देते हैं। और जो छन्नी के पीछे साइड थोड़ा बहुत पल्प लगा है उसको हमने कढ़ाई के अंदर डाल देना है। इस तरह से देखिए पूरा पल्प बन के तैयार हो गया। अब जो हमने तीन पीस सेब लिया है, फ्रूट्स को पीसते समय अलग से हमने किसी पानी का उपयोग नहीं किया। इस तरह देखिए पूरे पल्प को अच्छी तरह से मिला देते हैं। अब जो हमने तीन पीस सेब लिया था इसको भी घिस के तैयार कर लेते हैं। इसके पूरे छिकले को निकाल दिया था और बीच वाले हिस्से को फेंक देते हैं।
fruit jam को बनाने के लिए सेब को हमने घिस के तैयार किया, बाकी सारे फ्रूट्स को हमने पीस के तैयार किया है। कुल मिला के हमने सवा के जी फ्रूट्स का उपयोग किया है, एक किलो तीन सौ ग्राम। अब इसमें से छिकले और बीज को हटा दीजिए तो लगभग एक के जी तक पल्प तैयार है। इसके अंदर हमने 600 ग्राम चीनी का उपयोग किया है। 300 ग्राम चीनी को पहले डाल के अच्छी तरह से मिला लेते हैं। अब हमने कढ़ाई को गैस पर रख दिया और फ्लेम को मीडियम कर दिया। मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए इसको पका के तैयार करेंगे। उससे पहले लगभग चार इंच लंबा हमने दालचीनी का टुकड़ा डाल दिया। आप चाहे तो इसके अंदर इलायची डाल लीजिए, इलायची के पाउडर को या फिर दोनों को इसके अंदर डाल सकते हैं। और इस तरह देखिए इसको चलाते हुए हमने उबाल आने तक पका के तैयार कर लेना है। जैसे जैसे ये पकता जाता है वैसे वैसे गाढ़ा होता जाता है। जब पकते पकते ये ज़्यादा गाढ़ा होने लगता है तो इसके छींटे ऊपर की तरफ आने लगती है। फिर आप इसको हल्का सा कवर कर लीजिए और इसको चलाते हुए पका के तैयार कर लीजिए। जैसे जैसे ये पकता जाता है वैसे वैसे गाढ़ा होता जाता है। तो कुल मिला के इसको अभी तक हमने पंद्रह मिनट पका के तैयार कर लिया। अब बची हुई तीन सौ ग्राम चीनी को इसके अंदर हमने और डाल दिया। मिला के एक के जी पल्प में हमने 600 ग्राम चीनी का उपयोग किया। अगर आप इसको काफ़ी दिनों तक स्टोर करना है तो कम से कम साढ़े सात सौ ग्राम या 800 ग्राम तक चीनी को आप इसके अंदर डाल सकते हैं। इसको पकते हुए लगभग 25 मिनट हो गया है। अब इसके अंदर हमने चौथाई टेबल स्पून बीट रूट का पाउडर डाल दिया। अच्छी तरह से जैम के अंदर इसको मिला लेते हैं। इससे इसका जैम का कलर बहुत ही बढ़िया बनके तैयार होता है। आप चाहे तो इसके अंदर फूड कलर का भी उपयोग कर सकते हैं, या तो जब आप पल्प को तैयार करिए उस समय आप स्ट्रॉबेरी और काले वाले अंगूर को पल्प की तरह बना के तैयार कर लीजिए, उससे भी mix fruit jam का कलर बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होता। mix fruit jam काफ़ी दिनों तक सुरक्षित रहे, इसके लिए दो पीस हमने नींबू लिया था, उसके पूरे रस को निकाल लिया था और इसको हमने छान के पूरे रस को इसके अंदर डाल देना। अच्छी तरह से इसको मिला देते हैं और आपको एक बार चेक करके दिखा देते हैं कि जैम एकदम से परफेक्ट बन के तैयार हुआ। आप कोई भी प्लेट ले लीजिए और उसके अंदर जब आप इस तरह से जैम को डालेंगे, अगर जैम कम पका होगा तो ये पानी पानी सा होगा और जिस तरफ आप इसको करेंगे उधर से पानी निकलने लगेगा। एकदम से परफेक्ट जैम बन के तैयार हुआ। इसको रख देते हैं लगभग दो घंटे के लिए। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो आप इसको किसी भी कांच के कंटेनर में भर के रख लीजिए। आप इसको ब्रेड के साथ खाइए, पराठे के साथ खाइए या फिर रोटी के साथ खाइए। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए, हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।